तो hello everyone, welcome to Engineers Adda247। कैसे हैं आप सभी लोग? यार आप सभी लोग को बता दूं कि हमारा जो SSC JE का जो बैच है वो यहाँ पर स्टार्ट होने वाला है। एंड बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पर पूछ रहे थे सर कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताइए, क्योंकि हमारे पास टाइम स्पैन कम है, तो कुछ ऐसे टॉपिक्स यहाँ पर सेलेक्टेड मैं आप लोग के लिए लेके आया हूँ जिससे आप लोग को ये वाले टॉपिक्स को ध्यान रखना है कि मैं ये नहीं बोलूँगा सिर्फ इतने ही पढ़ने, बट ये चीज़ आप लोग को ध्यान रखनी है कि इन टॉपिक्स को छोड़ के नहीं जाना है, है ना। अगर आप कभी भी कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो आप ज़रूर से मैच कर लीजिएगा कि ये जो हमारे पास टॉप 50 टॉपिक्स हैं ये वाले टॉपिक्स हमारे कवर हुए हैं कि नहीं हुए इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के, ठीक है। तो ये मैं यहाँ पर टॉप 50 टॉपिक्स मैं लेके आया हूँ पूरे के पूरे सिविल इंजीनियरिंग के, जो यहाँ से मोस्ट यहाँ पॉसिबिलिटी बनती है कि क्वेश्चन यहाँ से आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। तो आप देखिएगा पूरी लिस्ट है, इसका जो पीडीएफ है वो भी मैं यहाँ पर अपलोड करवा दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल यहाँ पर सीरियल वाइज आप देख सकते हैं यहाँ पर टॉपिक के नंबर है एंड सारे टॉपिक्स के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला सबसे पहला टॉपिक यहाँ पर बताया that is types and testing of cements के हमें यहाँ पर बहुत अच्छे लेवल पे हमें पढ़ना है, ठीक है। सीमेंट्स के जितने भी टाइप्स होते हैं उसको भी आप लोग यहाँ पर नाम अच्छे से ध्यान रख लेंगे, उनकी प्रॉपर्टीज क्या है वो, और सीमेंट की जो हम लोग टेस्टिंग करते हैं उसके बारे में भी आपको बहुत अच्छे लेवल पे पता होना चाहिए। फाइननेस टेस्ट क्या होता है, साउंडनेस टेस्ट क्या होता है, सारे टेस्ट के बारे में आप लोग यहाँ पर काफी बढ़िया लेवल पे आ, <clears throat> cover करेंगे, ठीक है। सेकंड आता है कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ सीमेंट। सीमेंट के अंदर हमारे पास क्या क्या कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, उसके अंदर लाइम कितना है, उसके अंदर सिलिका कितना है, एलुमिना कितना है, जिप्सम कितना है, ये सभी चीज़ों के बारे में भी आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है, ठीक है। Strength and test of concrete के बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। Classification and defects of timber के बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। इनडिटर्मिनेसी ऑफ स्ट्रक्चर्स, इसके बारे में आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि हम जब भी, भी स्ट्रक्चर्स पढ़ रहे हैं तो ये वाला टॉपिक हमारा छूटना नहीं चाहिए। शीयर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट के बारे में आपको बहुत अच्छे लेवल पे नॉलेज होनी चाहिए। यहाँ से क्वेश्चन आते ही आते हैं, कोई भी एग्जाम निकाल लीजिएगा, कोई भी आप ईयर का ले लीजिएगा, प्रीवियस ईयर में आप देखिएगा हर साल कुछ ना कुछ क्वेश्चन यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, चाहे वो मेन्स हो चाहे वो प्रीलिम्स हो। इस बार हमारे पास मेन्स है नहीं, तो आप देखिएगा कि पेपर टू और पेपर नंबर वन में से आप देखिएगा भले ही हो सकता है प्रीलिम्स में ना आए, लेकिन पेपर टू के जो सीबीटी है वहां पर आप देखिएगा इन टॉपिक्स में मिलेंगे ही मिलेंगे आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ पर एक्यूरेसी के साथ आपको बता सकता हूं मैं। नेक्स्ट टॉपिक नंबर सेवन है that is deflection of beams. Topic number eight है हमारे पास transformation of stresses and strains और बेंडिंग स्ट्रेस भी आप लोग को यहाँ पर पढ़ना है। नाइन्थ में आप यहाँ पर ट्रसेस की एनालिसिस जो हम लोग करते हैं, ठीक है, वहां पर आप मेथड ऑफ जॉइंट्स हो गया, मेथड ऑफ सेक्शंस हो गया, इसको आपको काफी अच्छे लेवल पे देखना है। स्टील में आप कनेक्शंस बहुत अच्छे लेवल पे पढ़ेंगे और स्टील की जो जनरल कंसिडरेशन होती है, डिजाइन हमारे पास जो क्राइटेरिया रिक्वायरमेंट्स है उसको आप बहुत अच्छे लेवल पे देखिएगा कि जो परमिसिबल स्ट्रेसेस होते हैं हमारे पास, है ना, एक्सियल के लिए, बेंडिंग के लिए, वो सब कितना कितना लेना है, तो डेटा आपको यहाँ पर याद रखना है। कॉलम्स को आप अच्छे लेवल पे पढ़िएगा, इसके अंदर स्लेंडरनेस रेशियो कैसे लेना है हमें, इफेक्टिव लेंथ हमें यहाँ पर कैसे कंसिडर करना है, वो सभी के बारे में आपको यहाँ पर कंसिडर करना है।
I S eight hundred two thousand seven के कोडल प्रोविजंस आपको यहाँ पर सारे याद करने। इसके ऊपर मैंने सेशंस भी लिया था, आप देखेंगे पार्ट वन और पार्ट टू में मैंने जितने भी कोडल प्रोविजंस होते हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो मैंने वहां पर बताए हैं, यूट्यूब में आप लोग एक बार सर्च कर लीजिएगा, ठीक है। फिर आता है हमारे पास प्लास्टिक एनालिसिस। प्लास्टिक एनालिसिस मुझे लगता है प्रीलिम्स में अगर नहीं आएगा तो पेपर टू में सिंस वहां पर कैलकुलेटर अलाउड है तो प्लास्टिक एनालिसिस क्वेश्चन वहां पर बन सकते हैं आपके पास मेंस पे, ठीक है। फिर यहाँ पर बताया है I S four five six two thousand के कोडल प्रोविजंस आपको यहाँ पर याद रखने हैं। अब देखो आप बोलोगे कि sir four five six two thousand बहुत बड़ा है, लेकिन हाँ हर कोडल प्रोविजंस का कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंस है। आप देखिएगा हो सकता है वहां से मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस वहां से फर्स्ट है, ठीक है। So this was the topic number fifteen. आते हैं यहाँ पर टॉपिक नंबर सिक्सटीन में, तो यहाँ पर आएगा that is design of beams, W S M और एल एस एम। पेपर टू में आप देखिएगा कि जो स्ट्रेन डायग्राम वगैरह जो होते हैं उसके जो रेशियोज होते हैं, डेप्थ ऑफ न्यूट्रल एक्सिस वगैरह के क्वेश्चंस काफी अच्छे लेवल पे बनते हैं। तो ये टॉपिक नंबर सिक्सटीन जो है इसको आप लोग बहुत अच्छे लेवल पे ध्यान रखिएगा आरसीसी से पढ़ने का। फिर आता है methods and units of measurement, estimation and costing. जब भी हम लोग पढ़ते हैं तो आइटम्स ऑफ वर्क के अंदर आप हर एक क्वांटिटी का जब हम एस्टिमेशन करें तो उसका यूनिट्स के बारे में आपको ध्यान रखना है। अर्थ वर्क का कैसे होता है, आरसीसी वर्क का कैसे होता है, प्लास्टरिंग का कैसे होता है, ये सभी का आपके पास एस्टिमेशन के सारे प्रोसेस आप लोग को यहाँ पर पता होने चाहिए। फिर बोला है वैल्यूएशन। वैल्यूएशन आ रहा है हमारे पास टॉपिक नंबर ट्वेंटी। इसमें हमारे पास sinking fund, scrap value, depreciation, costing सभी चीज़ों के बारे में आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। फिर आता है that is plastering, centre line method आपको यहाँ पर अच्छे से पढ़नी है। फिर सर्वेइंग में आप देखेंगे तो मेजरमेंट ऑफ डिस्टेंसेस आपको यहाँ पर पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। कंपास ट्रेवर्सिंग आप देखेंगे, चेन सर्वेइंग देखेंगे, लेवलिंग देखेंगे, यूजेज ऑफ कंटूर मैप, है ना। तो आप देखिएगा सर्वेइंग के जो क्वेश्चंस है SSC JE में बहुत अच्छे लेवल पे पूछे जाते हैं। तो ये कुछ हमारे पास इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, compass, levelling, chain surveying, contours, ये सब टॉपिक्स को बिल्कुल भी छोड़ के मत जाएगा, ठीक है। अगर आपको थोड़ा बहुत भी आइडिया होगा तो आप देखिएगा रजत सर ने भी अभी यूट्यूब में रात में आठ बजे वहां पर सर्वेइंग काफी अच्छे लेवल पे डील किया था, वो जो क्वेश्चन है उसको डेफिनेटली आप लोग यहाँ पर अटेंड करके जाएंगे। जियोटेक में ओरिजिन ऑफ सॉइल से क्वेश्चन आ सकता है, इंडेक्स प्रॉपर्टी से क्वेश्चन आ सकता है, एटरबर्ग लिमिट से यहाँ पर क्वेश्चन काफी अच्छे लेवल पे बन सकते हैं। फिर आता है हमारे पास Indian standard, soil classification, permeability, earth pressure, shear strength, ये सारे टॉपिक्स जियोटेक के सॉइल मैकेनिक्स से काफी अच्छे इंपॉर्टेंस रखती है, इसको आप बिल्कुल भी छोड़ के मत जाइएगा, ठीक है। Then आता है हमारे पास that is fluid properties, hydrostatic measurement of flow, ठीक है। एफएम में से बर्नौलिस थ्योरम अच्छे से पढ़िएगा, बर्नौलिस थ्योरम और उसके एप्लीकेशन से हमारे पास क्वेश्चन काफी अच्छे लेवल पे बन सकते हैं, इवन प्रीलिम्स में भी। फिर बोला है types and methods of irrigation, जितने भी टाइप्स के हमारे पास इरिगेशन है, ठीक है, सारे टाइप्स को अच्छे लेवल पे पढ़ लीजिएगा, वहां से क्वेश्चन बनेंगे। थर्टी एट टॉपिक है हमारे पास that is measurement of rainfall, अलग अलग जो हमारे पास मेथड्स है उसको आप लोग यहाँ पर देख लीजिएगा। इरिगेशन में वाटर रिक्वायरमेंट ऑफ क्रॉप्स यहाँ पर पढ़ लेंगे, इरिगेशन की एफिशिएंसीज के बारे में आप लोग यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ठीक है। फिर इकतालीस आ रहा है that is highway engineering, cross sectional elements और ज्योमेट्रिक डिजाइन। आप देखेंगे यहाँ पर हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट हो, वर्टिकल अलाइनमेंट हो, सुपर एलिवेशन हो, कुछ भी हो, कोई ना कोई एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन मिनिमम आपको वहां पर देखने को मिलेगा। प्रीलिम्स के बारे में बात करूं, मेंस में तो डेफिनेटली आएंगे ही आएंगे, mains in the sense CBT two के बारे में बात करूं, ठीक है, मतलब पेपर नंबर टू में।
फिर आ रहा है हमारे पास डिफरेंट ट्रैफिक सर्विस, ठीक है। ट्रैफिक के अंदर आप देख सकते हैं इंटरसेक्शंस बहुत अच्छे लेवल पर पढ़ना है हमें, सिग्नल्स काफ़ी अच्छे लेवल पर पढ़ना है, ठीक है। डिज़ाइन ऑफ जो स्टडीज़ होगी हमारे पास, वॉल्यूम स्टडीज़ और जितने भी टाइप के हमारे पास सर्वे होते हैं वो आप लोग को यहाँ पर ट्रैफिक इंजीनियरिंग के अंदर डील करना है। फिर यहाँ पर आ रहा है that is quality of water, source of water supply. 44 topic है सीवेज ट्रीटमेंट। 45th हमारे पास वर्केबिलिटी, वर्केबिलिटी के सारे टेस्ट वगैरह बहुत अच्छे लेवल पढ़ लीजिएगा। स्लम टेस्ट हो गया, कंपैक्शन टेस्ट हो गया हमारे पास, वीबी फैक्टर टेस्ट हो गया, सारे आप लोग को यहाँ पर अच्छे लेवल पे पढ़ना है। फोर्टी सिक्स टॉपिक है हमारे पास that is torsion of circular section, ठीक है। क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं, मेन मेन आप लोगों को फॉर्मूला अगर याद होगा, है ना, जैसे टॉर्जनल फॉर्मूला है T by J will be equals to G theta by L will be equals to tau by R, ये सारे फॉर्मूलाज आप लोग को बहुत अच्छे लेवल पे पता होने चाहिए। क्वेश्चंस वहाँ से डायरेक्ट पूछे जाते हैं, ठीक है। सिमिलरली इसके अंदर आप लोग यहाँ पर moment of inertia, moment of area, ये सब भी आप लोग अच्छे लेवल पे पढ़ लीजिएगा। 47 टॉपिक है हमारे पास एयर पॉल्यूशन, पॉल्यूटेंट्स, कॉजेस और इफेक्ट्स। फिर मैंने बताया जैसे moment of area, moment of inertia हमें यहाँ पर अच्छे लेवल पे पढ़ना है, वो भी देख लीजिएगा। 49 टॉपिक बोला है कैनेडीज थ्योरी और लेसिस थ्योरी आप लोग पढ़ लीजिएगा वेलोसिटी का। एंड फिफ्टी टॉपिक यहाँ पर बोला है दैट इज पेंट्स और वार्निशेस, आप लोग को ये छोड़ के नहीं जाना है, ठीक है। तो ये जो हमारे पास टॉप 50 टॉपिक्स है, इनको आप अच्छे लेवल पे चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। आप बोलेंगे तो आप इसका पीडीएफ जो है वो पीडीएफ भी आप लोग अगर ऐप डाउनलोड करिएगा तो आप देखिएगा वहाँ पर कम्युनिटी में ऑलरेडी पीडीएफ वहाँ पर मैंने अपलोड कर दिया, वो भी आप लोग देख सकते हैं। तो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ सिर्फ इतनी टॉपिक्स पढ़ना, बट हाँ जब भी आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ते हैं तो मेक श्योर करिएगा कि ये जो टॉपिक्स है ये टॉपिक्स आप लोग के पास मिस नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक्स जो है हमारे पास 50 टॉपिक्स, इसका आप लोग यहाँ पर ध्यान रखेंगे, ठीक है। एंड सभी लोग को बता दूं कि हमारा सेकेंड ऑफ अगस्त से हमारा SSC JE का बैच स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। तो अगर आप अभी तक एनरोल नहीं किए, एनरोल कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पर सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल तीनों की बैचेस यहाँ पर स्टार्ट होगी फ्रॉम सेकेंड ऑफ अगस्त। अगर मैं अपनी बात करूँ तो यहाँ पर मैं स्टार्ट करने वाला हूँ Civil Engineering में, ठीक है। तो यहाँ पर रजत सर स्टार्ट करेंगे सर्वे, ठीक है। मैं स्टार्ट करूंगा यहाँ पर steel structures, Pramod sir start करेंगे यहाँ पर एनवायरमेंट, ठीक है। प्रमोद सर यहाँ पर एनवायरमेंट स्टार्ट करेंगे। तो ये जो हमारे पास कोर सिविल के जो सब्जेक्ट्स हैं ये कल से स्टार्ट होने वाला है, जिसमें से स्टील का जो टाइमिंग है, मेरा जो क्लास होगी उसका टाइमिंग है that is seven thirty P M, ठीक है। इसकी टाइमिंग है हमारे पास that is seven thirty P M. तो अगर आपने अभी तक एनरोल नहीं किया है तो एनरोल कर लीजिएगा, ठीक है। एंड यहाँ पर आप देखिएगा बैच के कुछ फीचर्स आप लोग को बता देता हूँ। इसमें अगर आप देखेंगे तो 400 आवर्स ऑफ लाइव क्लासेस रहेगी, हैंड रिटन नोट्स आपको मिलेंगे सब्जेक्ट वाइज, डेली प्रैक्टिस के पेपर आपको यहाँ पर मिले जाएंगे, ठीक है। डाउट क्लासेस यहाँ पर होगी और सभी को यहाँ पर जितने भी स्टूडेंट यहाँ पर एनरोल करेंगे सभी को यहाँ पर फॉर्मूला चार्ट भी हम लोग प्रोवाइड करने वाले हैं, ठीक है। तो ये जो दो फीचर्स हैं हमारे पास, हैंड रिटन नोट्स हर एक सब्जेक्ट का, इसको हमने बहुत ही डिटेल में यहाँ पर प्लान किया हुआ है, इसको बनाया गया है ताकि सिंस हमारे पास टाइम कम है, कोई फाउंडेशन बैच तो है नहीं कि हाँ भाई एक चल रहा है तो चल ही रहा है लंबे लंबे टाइम तक, ऐसा नहीं है, बहुत ज़्यादा कन्फाइंड टाइम है इसके अंदर हमें यहाँ पर सारे सब्जेक्ट्स को पढ़ना है एंड बहुत अच्छे लेवल पे प्रैक्टिस भी करनी है। इस इस वाले कोर्स में टेस्ट सीरीज यहाँ पर इंक्लूडेड है, तो सभी लोग यहाँ पर एनरोल कर लीजिएगा इस कोर्स में। एनरोल करने के लिए आप यहाँ पर कोड यूज़ कर सकते हैं, that is Y five zero one, ठीक है। तो ये जो कोड है आप सभी लोग इसको यहाँ पर एनरोल कर लीजिएगा। एक बार मैं आप लोगों को दिखा भी देता हूँ, ठीक है। तो ये जो आप लोग आ जाएंगे गूगल क्रोम में, आप यहाँ पर अड्डा 24/7 यहाँ पर सर्च करिएगा, ठीक है। तो जैसे ही आप यहाँ पर हमारे वेबसाइट में आएंगे, ऑल कोर्सेज में आप यहाँ पर चले जाइएगा, ठीक है। JE और AE Exams में जाएंगे, SSC JE में, ठीक है। इसमें आप देख सकते हैं आज यहाँ पर डबल वैलिडिटी चल रही है शंखनाद बैच में और महापैक में। एनरोल करने के लिए आप यहाँ पर कोड यूज़ कर लीजिएगा, that is Y five zero one, and यहाँ पर आप लोग अप्लाई कर लेंगे, ठीक है। तो ये 2529 के आसपास इसका प्राइस जा रहा है, ठीक है। तो 2529 का यहाँ पर प्राइस है। टोटल हमारे पास टाइम कितने बचे हैं, 60 टू 70 डेज यहाँ पर बचे हुए हैं। तो बहुत बढ़िया लेवल पे आप अपनी तैयारी यहाँ पर स्टार्ट कर दीजिए अड्डा 24/7 के साथ, ठीक है। So that's it guys, I hope आप सभी लोग ये जो हमारे पास टॉप 50 टॉपिक्स जो थी इसको आप बिल्कुल भी मिस नहीं करेंगे, ठीक है। जब भी आप लोग कोई भी सब्जेक्ट कंप्लीट होता है तो एक बार चेक कर लीजिएगा, भाई ये ये टॉपिक्स हमने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, इसके सारे टॉपिक्स है ना, सब टॉपिक्स और इसके जो क्वेश्चन है हमसे बन पाएंगे कि नहीं बन पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अगर ये टॉपिक्स कंप्लीट कर लेते हो तो आप देखिएगा मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस वहाँ पर आप लोग के हो जाएंगे, ठीक। तो अभी यहाँ पर डबल वैलिडिटी चल रही है, आप देख सकते हैं जो 9 मंथ का जो यहाँ पर हमने वैलिडिटी रखी है, अगर आप आज परचेस करते हैं तो आपको 9 प्लस 9 मंथ्स का आपको यहाँ पर वैलिडिटी मिलेगी। कोड यूज़ कर लीजिएगा, that is Y five zero one, ठीक है। चलिए, thank you so much guys, मिलते हैं अपन फिर सेकेंड ऑफ अगस्त में रात में 7:30 बजे। Bye bye everyone, take care and see ya, जय हिंद।